Hello friends, tax filing school के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप शेयर transfer करते हो या Mutual Fund रिडीम करते हो और आपको short term capital gain या लॉस हो रहा है, long term capital gain या लॉस हो रहा है, तो उसको कैसे आपको ITR में दिखाना है उसका डेमो देखेंगे। ऑलरेडी हमने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है ITR 2 का, जहां पर हमने बहुत सारे इनकम को कवर किया हुआ है। Capital gain हो, सैलरी हो, हाउस property हो, property पर Capital gain हो, एग्रीकल्चर इनकम हो, एग्जेम्प्ट इनकम हो, बहुत सारे इनकम को कवर किया हुआ है और स्टार्ट टू एंड एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। एक घंटे का वीडियो है, तो इनकेस अगर आपको start to end ITR fill करना जानना है तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। इस वीडियो में सिर्फ Capital gain को कवर करेंगे और बहुत सारे सवाल आए थे उस वीडियो में, तो उन सब सवालों को भी इस वीडियो में कवर करेंगे, जैसे कि क्वार्टरली इनकम कैसे दिखाना है, अगर लॉस हो जाए तब कैसे दिखाना है क्वार्टरली, उसके अलावा लॉन्ग टर्म का जो exemption है उसको कैसे क्लेम करना है, तो उन सब चीजों को भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। हम यहाँ पर ITR 2 का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आप अगर ITR 3 का इस्तेमाल कर रहे हो तो भी आपको सेम शेड्यूल मिल जाएंगे, ठीक है, सेम टू सेम करना है। सबसे पहले देखिए हमने इस तरीके से चार्ट बनाया हुआ है डेमो के लिए। शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म है, इसको ITR में कैसे भरना है पहले मैं आपको वो दिखाऊंगा। ITR में भरने के लिए सबसे पहले आपको शेड्यूल Capital gain में जाना है। यहाँ पर आपको इस तरीके से क्वेश्चनियर आ जाता है। शॉर्ट टर्म के लिए आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और लॉन्ग टर्म के लिए ये वाला। शॉर्ट टर्म के लिए Section 11A दिया गया है और लॉन्ग टर्म के लिए Section 112A दिया गया है, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है आपको, यहाँ पर कंटिन्यू का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। अब इस तरीके से पेज आ जाता है। ऊपर आप देखें यहाँ पर short term capital gain के लिए ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर एड डिटेल्स का बटन है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको Section 11A सेलेक्ट करना है। जैसे आपने सेलेक्ट किया, नीचे देखिए बहुत सारे बॉक्सेस ओपन हो गए हैं। फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपको यहाँ पर इंटर करना है, मतलब सेल वाला अमाउंट। हमारे डेमो में देखिए सेल का अमाउंट है, तो जल्दी से हम इंटर कर देंगे। उसके बाद कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हमें इंटर करना है, मतलब कितने में खरीदा था, तो अमाउंट हमने इंटर कर दिया। नीचे आएंगे, यहाँ पर एक्सपेंडिचर वगैरह भी आप दिखा सकते हो, बहुत सारे डीपी चार्जेस वगैरह जो होते हैं उनको आप दिखा सकते हो। हमने इग्नोर किया हुआ है क्योंकि हम डेमो बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें गेन हो गया है, आप देख सकते हो 40,000 का। अब नीचे ऐड का बटन दिखाई देता है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। short term capital gain हमारा इंटर हो गया है। तो कोई भी short term capital gain हो शेयर पर या Mutual Fund पर, इस तरीके से ही आपको भरना है। अब यहाँ नीचे लॉन्ग टर्म का भी ऑप्शन दिया गया है, लेकिन भरने के लिए अलग से शेड्यूल ही दिया गया है। ऐड डिटेल पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको सिर्फ डिडक्शन का अमाउंट इंटर करना है, जो कि Section 54F का होगा, ठीक है। अगर होगा तो आप इंटर कर दीजिएगा, हमारे केस में नहीं है तो सिर्फ ऐड पर क्लिक करके हम आगे बढ़ जाएंगे। ऐड पर क्लिक करते फिर से हम पीछे आ जाते हैं। यहाँ पर अब हमें नीचे जाना है और कंफर्म का बटन दिया गया है, इस पर क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हो शेड्यूल Capital gain कंप्लीट हो गया है। वैसे तो कंप्लीट दिखाई दे रहा है, लेकिन कंप्लीट हुआ नहीं है, वहां पर बहुत सारे इंफॉर्मेशन अभी भी भरने हैं। लेकिन सबसे पहले हम long term capital gain का एंट्री कर लें, उसके बाद भरेंगे, ठीक है। शेड्यूल 112A पर आना है। इस तरीके से पेज दिखाई देगा, एड डिटेल्स पर क्लिक करिए। अब इस तरीके से डिटेल भरने का पेज आ जाता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको ऑप्शन चूज करना है, हमारे केस में आफ्टर 31 जनवरी 2018 है। उसके बाद नीचे आएंगे, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यहाँ पर हमें इंटर करना है, मतलब कितने में खरीदा था।
उसके बाद एक्सपेंडिचर आपको यहाँ पर इंटर करना है। ध्यान देना है आपके स्टेटमेंट में बहुत सारे एक्सपेंडिचर दिए गए होते हैं तो आप दिखाइएगा, हम नहीं दिखा रहे क्योंकि डेमो बना रहे हैं, ठीक है। उसके बाद फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपको यहाँ पर इंटर करना है, मतलब सेल वैल्यू। सारा डिटेल इंटर करने के बाद नीचे ऐड का बटन है, क्लिक कर दीजिए। अब आप देख सकते हो रो ऐड हो गया है। यहाँ पर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का अमाउंट भी दिखाई देगा, ठीक है। अब नीचे आएंगे, कंफर्म का बटन है, क्लिक कर देंगे। तो शेड्यूल 112A हमने कंप्लीट कर दिया हुआ है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का एंट्री हो गया है। अब नीचे आएंगे, शेड्यूल CYLA है, इसको हम पहले भरेंगे। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ अमाउंट चेक करना है कि दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर आपको कंफर्म का बटन दिखाई देगा, क्लिक कर देना है। शेड्यूल CYLA कंप्लीट हो गया। उसके बाद शेड्यूल BFLA है, इसको भरने से पहले आप शेड्यूल CFL भर लीजिएगा, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे। अगर कोई पिछले साल का लॉस आपको carry forward करना है तो यहाँ पर ही आपको दिखाई देगा। देखिए हमारा पिछले साल का लॉस है, ये वाला जो लॉस है इस साल के इनकम के अगेंस्ट एडजस्ट हो जाएगा, तो हमारा टैक्स लायबिलिटी भी कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसको ध्यान से करिएगा। अगर कोई भी यहाँ पर डिफरेंस दिखाई दे रहा है जो आपने ITR में क्लेम किया हुआ था पिछले साल, तो आप इसको एडिट भी कर सकते हो। एडिट करने के लिए इसको सेलेक्ट करना है और ऊपर आपको एडिट का बटन दिखाई दे जाता है। ध्यान देना, वैसे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर अमाउंट आ जाता है, और अमाउंट कब आता है, जब आपने पिछले साल ITR फाइल किया हुआ था और उस ITR में आपने loss carry forward किया होगा तभी दिखाई देगा। अगर लॉस आपने carry forward नहीं किया या ITR नहीं फाइल किया तो ऑटोमेटिकली ये carry forward नहीं होता, इसको आप कर भी नहीं सकते हो। उसके बाद अब नीचे आइए, यहाँ पर कंप्यूट सेट ऑफ का बटन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब CFL वाला शेड्यूल भी कंप्लीट हो गया है, आप देख सकते हो। अब जाना है शेड्यूल BFLA में। यहाँ पर जो इनकम अभी कैपिटल गेन का हमने दिखाया हुआ था उसमें एडजस्टमेंट होगा। आप देख सकते हो short term capital gain 40,000 था, तो जो पिछले साल का लॉस था वो एडजस्ट हो गया है, तो अब हमारा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन इतना ही बचा हुआ है, ठीक है। उसके अलावा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन इस साल इतना था, पिछले साल का लॉस यहाँ पर carry forward हुआ और एडजस्टमेंट होने के बाद अब इतना अमाउंट ही हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का बचा हुआ है। इस अमाउंट को आप देख लीजिएगा, ये जो अमाउंट है यही आपको quarterly breakup में इंटर करना होता है। काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अमाउंट में मिसमैच क्यों हो रहा है। फिलहाल इस शेड्यूल को हम कंप्लीट कर देते हैं, तब मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा। अब शेड्यूल BFLA भी हमारा कंप्लीट हो गया है। नीचे आएंगे, ये वाला शेड्यूल है स्पेशल इनकम का, इसको भी हम कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर भी आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ स्क्रॉल करके चेकआउट करना है और उसके बाद कंफर्म का बटन दिखाई देगा, कंफर्म कर दीजिएगा। तो जो भी इंपॉर्टेंट शेड्यूल थे सब हमने भर दिए। अब फिर से हमें शेड्यूल कैपिटल गेन में जाना है। यहाँ पर अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको ऐड करना है। इस तरीके से पेज आ जाएगा, नीचे कंटिन्यू का बटन है, क्लिक करेंगे। शेड्यूल कैपिटल गेन का पेज आ गया है। यहाँ पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दोनों भी अब हमें दिखाई दे रहे हैं। नीचे आएंगे, अगर आपको कोई डिडक्शन क्लेम करना है सेक्शन 54 का, तो यहाँ पर देखिए डी वाले रो में ऐड डिटेल्स का बटन है, क्लिक करिए और यहाँ पर ड्रॉप डाउन आ जाएगा। आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा सेलेक्ट करके अमाउंट वगैरह जो भी डिटेल पूछे जाते हैं आप इंटर कर दीजिएगा, ठीक है। हमारे केस में एप्लीकेबल नहीं है तो इसको हम छोड़ देते हैं। उसके बाद और नीचे आएंगे तो यहाँ पर एफ नाम का रो है, इस पर क्लिक करेंगे, information about accrual receipt of capital gain.
यहाँ पर ऐड डिटेल्स का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर जो भी हमें Capital gain हुआ है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, उसको पीरियड वाइज दिखाना है, ठीक है। यहाँ पर पीरियड दिया गया है, कौन से पीरियड में कितना Capital gain हुआ है शॉर्ट टर्म का लॉन्ग टर्म का, उसको उस हिसाब से दिखाना है। यहाँ आखिरी में भी कुछ बॉक्सेस हैं तो उसको देखने के लिए आप स्क्रॉल कर सकते हो, ठीक है, आपको दिखाई दे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर पीरियड दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, short term capital gain का यहाँ पर पीरियड वाइज डिटेल इंटर करेंगे। ऊपर ही सबसे पहला वाला ही रो है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बनाया हुआ है इस तरीके से short term capital gain का। हमने यहाँ पर मान लिया हुआ है कि आखिरी पंद्रह दिन में हमने कोई सेल नहीं किया तो कोई भी Capital gain लॉस हुआ नहीं है, ठीक है। जो भी हुआ है इन पीरियड में ही हुआ है, ठीक है। बट आपके केस में अगर हुआ होगा तो आप मेंशन कर दीजिएगा। अब कैसे एडजस्ट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए बीस हजार पहले क्वार्टर में हमें इनकम हुआ है short term capital gain में, लेकिन पिछले साल का हमें लॉस था आठ हजार तीन सौ चौरानवे जिसको हमने carry forward किया था। तो जब आप एंट्री करो तो ये 8394 माइनस कर दो, तो इतना अमाउंट बचता है पिछले साल का जो लॉस है उसको एडजस्ट करने के बाद। सेकेंड क्वार्टर में आप देख सकते हो यहाँ पर निगेटिव फिगर है, तो उसको क्या करना है, यहाँ पर आपको कुछ भी इंटर ही नहीं करना, जीरो ही रहने देना, ठीक है। थर्ड क्वार्टर में आपको पंद्रह हजार का इनकम है, तो जो पाँच हजार का पिछले क्वार्टर में लॉस हुआ था उसको एडजस्ट कर देना है, तो बचा कितना दस हजार, तो टेन थाउजेंड ही आपको इंटर करना है। उसके बाद जो आखिरी क्वार्टर था उसमें भी टेन थाउजेंड का हमें प्रॉफिट हुआ था, तो सारा अमाउंट हमने इंटर कर दिया। अब अगर आप टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड और इलेवन थाउजेंड सिक्स जीरो सिक्स को ऐड करोगे तो थर्टी वन सिक्स जीरो सिक्स होगा और यही अमाउंट हमारे शेड्यूल बी एफ एल ए में आया हुआ था। आप देख सकते हो यहाँ पर एरर में वही चीज लिखा गया है। अब आप बोलोगे कि एरर क्यों आ रहा है, वो एरर आपको बताने के लिए आते हैं कि आप गलती ना करो, ठीक है। उसके बाद अब लॉन्ग टर्म Capital gain है टेन परसेंट वाला हमारे केस में ये वाला, तो यहाँ पर भी हमने उस तरीके से बनाया हुआ है। अब लॉन्ग टर्म Capital gain में पहले ही क्वार्टर में हमें पच्चीस हजार का लॉस था और तीन सौ निन्यानवे पिछले साल का था, तो पहले क्वार्टर में हमें क्या करना है, यहाँ पर जीरो इंटर करना है। दूसरे क्वार्टर में हमें बीस हजार का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन जब पिछले वाले लॉस को carry forward करेंगे इस क्वार्टर में तो ये भी जीरो हो जाएगा। उसके बाद थर्ड क्वार्टर में हमें एट थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ है, लेकिन, लेकिन जो पिछला लॉस है बीस हजार तो हमने एडजस्ट कर दिया, पांच हजार तीन सौ निन्यानवे रुपए अभी भी बचे हैं, तो उनको हम इस एट थाउजेंड में एडजस्ट करेंगे, तो इतना अमाउंट बैलेंस बचता है, ठीक है। एट थाउजेंड में से जब पांच हजार तीन सौ निन्यानवे माइनस कर देंगे तो, और आखिरी क्वार्टर में एटी थाउजेंड है तो पूरा आ जाएगा। तो जो भी Capital gain था जिस पीरियड को बिलोंग करता था उसको हमने भर दिया हुआ है। ध्यान दीजिएगा कैलकुलेशन आपको बहुत सही तरीके से करना है, ठीक है। अदरवाइज एक रुपए का भी डिफरेंस होगा तो आपको एरर आएगा, और शेड्यूल बी एफ एल ए के हिसाब से ही करना है, ठीक है। अब कुछ लोग कमेंट करते हैं कि हमें तो टोटल लॉस ही हुआ है तो उसको कैसे पीरियड वाइज दिखाएं। लॉस हुआ है तो आपको कुछ नहीं दिखाना है, जीरो इंटर करके छोड़ सकते हो, ठीक है। अब स्क्रॉल करके आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर ऐड का बटन दिखाई देता है, इस पर क्लिक कर देना है। ऐड के बटन पर क्लिक करते ही इस तरीके से रो ऐड हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर कंफर्म का बटन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और अब हमारा शेड्यूल Capital gain पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है। तो इस तरीके से आप Capital gain का एंट्री कर सकते हो। जो जो इंपॉर्टेंट शेड्यूल थे उनको हमने इस वीडियो में कवर कर लिया हुआ है। अब एक और सवाल काफी बार पूछा जाता है कि लॉन्ग टर्म Capital gain अगर एक लाख से कम है तो उसका छूट कैसे लेना है। ध्यान दीजिएगा, आपको ऑटोमेटिकली छूट मिल जाएगा। सबसे पहले तो जान लीजिए, अगर long term capital gain income एक लाख से कम है तो भी इनकम में इंक्लूड होगा। तो अगर आपको दिखाई दे रहा है तो सरप्राइज नहीं होना है, लेकिन जब टैक्स का कंप्यूटेशन होता है तो वहां पर उसके ऊपर टैक्स नहीं लगता है। ठीक है, I hope कि आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से Capital gain को ITR में दिखाना है, किस तरीके से आपको पीरियोडिक एंट्री करना है Capital gain का, और उसके अलावा कैसे आपको लॉस एडजस्ट करना है। अब आपको स्क्रीन पर एक प्लेलिस्ट दिखाई दे रहा होगा इनकम टैक्स से रिलेटेड दूसरे वीडियोस देखने के लिए, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। धन्यवाद।